गरीब की जोपड़ी पे आपका बुल्डोजर नहीं चलना चाहिए। आपकी कारवाई पेसेवर अपराधियों के खलाप होनी चाहिए। करके वो उनके उपर में बुल्डोजर चलाते हैं चाहिए बात कानपूर दंगे की करले कानपूर दंगे में जो भी शामिल हुए या फिर यूपी में जिस तरीके की सामप्रदाइक दंगे हुए उन दंगों में जो अपराधि छवी के लोग दिखे उनके घरों के उपर में बुल्डोजर चला लेकिन बुल्डोजर चलाते हैं वक्त जो उनके अपसर और जो उनके कर्मी होते हैं वो कई बार कई गलतिया कर बैठते हैं जिसके बाद से कई बेकसूर लोगों के घरों के उपर में भी बुल्डोजर चल जाते हैं जिनका उस या तो जो अपराधिक छ नजर आ रहे हैं कि आप वैसे लोगों पर बुल्डोजर ना चलाएं जो दोसी नहीं है। गरीब की जोपड़ी पर आपका बुल्डोजर नहीं चलना चाहिए। आपकी कारवाई पेसेवर अपराधियों के खलाप होनी चाहिए। गरीब के खिलाप नहीं। और गरीब अगर कहीं पर उसने ऐसी भूमी पर उसका मकान बन ही गया है। तो पहले जो आरक्सिस फिरेणी की हो तो उन्हें पहले कहीं कोई विवस्ता दीजे विवस्ता देने के बाद तब जाकर के उसकी सहमती से फिर उसको पनरवास करिये। योगी आदितिनाथ अपने अपसरों को दिशा न्रदेश देते वे नजर आ रहे हैं। और कहते नजर आ रहे हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि कोई भी अपरादिक छवी का वेक्ति होता है या फिर किसी अपराद का दोसी होता है। तो यूपी के मुख्यमंत्री योगियात इतिनात उसके घरों के उपर में बुल्डोजर चलाते वे नजर आते हैं तो एक बार फिर से उन्होंने अपसरों पर सक्त हिदायत दिये कई बार गरीब और निर्दोस्त लोगों के घरों के उपर में भी उनका बुल्डोजर चल जाता है जिस वज़े से कही ना कहीं काफी परिशानिया होती है वो बेघर हो जाते हैं तो अपने अपसरों पर जो है उन्होंने कहा है असपस टूप से कि वो ऐसा ना करे ऐसा करने पर उनके उपर में भी कारवाई हो सकती है बरहाल इस वीडियो में इतना ही जुड़े रिये NBC24 के साथ में जाते जाते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा पेज को लाइक कीजेगा वीडियो कैसी लगे कोमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा बहुत दन्यवाद समय दर्शको